कालर्स के शोब परी नीती में दिन बदिन नीती का परी की और रवया बिगड़ता जा रहा है जैसे कि हमने देखा संजू परी और उसके और नीती के होने वाले बच्चे की देखबाल करने के लिए जब परी के कमरे में सोने जा रहा होता है तो बेबे के बातों से प्रभावित नीती का दिल तूट जाता है वो ये प्रण लेती है कि ये परी जितना भी कोशिश क्यूं न कर ले वो कभी भी उससे संजू को पाने में काम्याप नहीं होने देगी रात को जब परी पानी लेने आती है नीती को जाकते हुए देख उसे ना सोने का कारण पूछती है नीती भेजी जखोके परी से कहती है कि जब संजू उसके साथ सो रहा है तो वो कैसे सो सकती है और ये बात सुनकर परी शौक्ट हो जाती है आने वाले एपिसोड में हम ये भी देखेंगे कैसे परी संजू से बात कर रही होती है तो नीती उनकी बाते चुपकर सुनती है परी संजू से कहती है जो राज है उसे राज ही रहना चाहिए और कभी भी नीती के सामने नहीं आना चाहिए ये बात सुनकर नीती और भी शौक्ट हो जाती है और इस सोच में पढ़ जाती है कि कौन सी रासकी बात कर रहे है संजू और परी इसके अलावा संजू जिसे बेबे और नीती पर शक है और ताई जी जिने बेबे पर शक है अपने अपने thoughts और conclusions एक दूसरे के साथ share करते है क्या वो तो इनों मिलकर बेबे और नीती को एक्सपोस कर पाएंगे जानने के लिए देखते रहे है परी नीती और शो से रिलेटेड और भी अपडेट्स के लिए Glitz Vision USA को सब्सक्राइब करना ना भूले